जमीन विवाद को लेकर सगे भाईव परिजुनों नहीं मिलकर की हत्या नवागर थाना 13 ग्राम के प्राती सनंदन कश्चप पिता रादिशाम कश्चप उम्र 20 साल साकिन 13 ग्राम थाना नवागर पुलिस को सूचित किया कि दिनांग 26 अगस 2021 को मा अपी भाई वर बड़ी मा संतोशी भाई दोनों सुबह दादर खेत ग्राम सेम्रा में खेती काम से जो शाम तक वापस नहीं आये शाम को परिवार के साथ खोजने पर भी पता नहीं चला कि सूचना पर किसी अन्होनी की शंका पर ततकाल स्टाफ के स्थल गटना हुई है गटना इस तल पर दादर खेत के आसपास खोज बीन किये तो संतोशी भाई वापी भाई दोनों पती कि रादेशाम कश्यप बीच खेत में पेट के बल मृत अवस्था में पड़ी थी ततकाल मौके पर ही देहाती मर्म कायम किया गया शव का निरिक्षन करने पर किसी अग्यात व्यक्ति द्वारा दोनों बहनों की हत्या कर देना पाय जाने से मौके पर ही धारा का देहाती जमीन का विवाद चल रहा था जिस बात को लेकर कुछ दिन पूर विनोध एवं विनोध की पतनी फगनी भाई दोनों के द्वारा संतोशी भाई वर आपी भाई को जान से मार देने की दम की देई गई थी 27-21 को प्रार्खी सनंदन कस्या जो की तिंद्वा का रहने वाला है उसके द्वारा थाना को सुचन दिया गिया कि इसकी मा आपी भाई और इसकी बड़ी मा संतोशी भाई ये दोनों दिनांग 26-28 को खेट में काम करने के लिए सुबा 8-9 बज़े के आसपस घर से निकले थे और साम को जो दोनों खेट से काम करके वापस आ जाते थे जो उस दिनांग को वापस नहीं आये हैं वापस नहीं आने पर इसके घर वाले और प्रार्खी के सभी लोग इसको खोजने के लिए खेट के पास गये थे जहां उसका पता नहीं चला और इस सुचना पर ततकाल हम तो ग्रवाना होके मोके पर गए थे खेट पास और खेट के पास आद पस पततलास किये तो खेट के बीच में ही इसकी मा और इसकी बड़ी मा दोनों कष्टा पड़ा हुआ था जिस पर से देहाति अपरात कैम किया गया और प्रार्थी और उसके परिजनों से फोसाश किया तो बताए कि जो मृतिका है आपी भाई और संतोसी भाई इसके भाई के साथ इन लोगों का पुराना जमी समंधी विवाद चल रहा है और कुल जिन पहले ही मृतिका के भाई विनोत कस्याथ अर उसकी जो पत्नी है वो इन लोग को जमकी दिये थे कि हम लोग तुम दोनों को जान से मार देंगे तो संदेख के अधार पर उसके भाई और उसके परिजनों को पूर्साथ के लिए लाया गया था अब पूर्साथ पर उसका मृतिका का जो भाई है विनोत कस्याथ और उसकी पत्नी फगनी भाई और उसका बेटा हेमन कस्याथ तीनों के दोरा या सिकार क जमीन विवात के चलते ही इन्होंने उसकी हच्चा की है और खेट में खेट के पानी में इसके सीर को डुबा कर इसकी हच्चा की गई है और उसी अधार पर आज इनको गिरफतार किया गया और नयाइकनिमान पर भेजा गया है इसमें तीन आरोपी हैं जो मृत का है उसका भाई विनोत कस्याव उसकी पतनी फगनी भाई और उसका लड़का है